चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का wifistudy channel पर, changing the way of learning. wifistudy is a part of Unacademy. नमस्कार। स्टार्ट करते हैं अपने back to back mock papers को दोबारा। देखिए ये सेट थ्री है जिसमें हम थोड़ा सा डिफिकल्टी लेवल बढ़ा रहे हैं, ठीक है, क्योंकि अगर हम जितना डिफिकल्टी लेवल बढ़ाएंगे उतना ही हमें अंदाजा होगा कि यार कितना पेपर मुश्किल आ सकता है और वही हमें सीखना है। पेपर का मतलब है सीखने का मतलब कि हम हर लेवल पे सीखें। तो हम अभी जो स्टार्ट करने वाले हैं सेट नंबर जो है हमारा फिफ्थ और सिक्स्थ होगा और ये डिफिकल्टी लेवल जो है इंक्रीज होगा, ठीक है। आप इन सभी का पीडीएफ और बाकी सभी लिंक्स भी जो है ले सकते हैं Telegram channel Aman sir wifistudy पे, ठीक है। एक बार कमेंट बॉक्स पे लिखो, आवाज आ रही है आप सभी को मेरी, जल्दी से लिखिए। चलिए तो जल्दी से एक बार कमेंट बॉक्स पे लिखिएगा, है ना, तसल्ली से करेंगे। जब ये हो जाएगा तो फाइनली सेट फोर जो सबसे डिफिकल्ट लेवल होगा उस लेवल पे जाएंगे, सेट फोर पे। लेकिन पहले इधर एक अच्छे से पेपर करते हैं, ठीक है। आपका समय है, तसल्ली से इसे यूटिलाइज करिए। अनअकैडमी की फ्री क्लासेस जरूर देखिएगा सो डेट आपको बेनिफिट हो। मेरा प्रोफाइल आप अमनदीप शर्मा सर्च करके फॉलो कर लेना, जिससे आपको फ्री क्लासेस मिल जाएंगी, स्पेशल क्लासेस। देखिए प्लस कोर्सेज में डिटेल फॉर्म में आप पढ़ सकते हो। एक सब्सक्रिप्शन लेना जिसमें आपको क्या है सारे बेनिफिट्स मिलने वाले हैं। किसी भी एग्जाम में ले सकते हो, इट ऑल डिपेंड्स ऑन कि आपको किस में पढ़ना है। जैसे मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं, ssc का नया बैच लाइव है, तो उस बैच को ज्वाइन करने के लिए आप पहले तो आप अनअकैडमी ऐप ही डाउनलोड करें, फिर ssc गोल मैनेज गोल पे जाके सिलेक्ट करेंगे। जब आप पूरा टीम के साथ पढ़ते हैं ना, जैसे मान लो आप ये सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं तो पहले तो ना आप फीस कम कर लीजिएगा, लाइव अमन लगाइएगा इधर, इस रेफर कोड से आपकी फीस कम हो जाएगी। आपको ये फीस नहीं देनी है, आपको ये फीस देनी है, ठीक है। आपको फीस जो है ये वाली देनी है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो आप पहले फीस कम कर लेना रेफर कोड लाइव अमन यूज करके, जिससे आपको बेनिफिट हो। चलिए तो स्टार्ट करते हैं अपना set number fifth, level increase कर रहे हैं। चलिए तो पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने शेयर करना है एक बार इस सेशन को। स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर की अगर मैं बात करूं, स्पेलिंग थोड़ा सा गलत लिखा हुआ है, बताइए। स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर की अगर बात करी जाए तो ये कनेक्ट करता है अटलांटिक ओशन को कौन से ओशन से, जल्दी से बताइए। अटलांटिक ओशन को कौन से ओशन से कनेक्ट करता है, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का।
चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? मेडिटेरियन सी इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? ये क्वेश्चन आसान है, इसको स्किप मार सकते हैं। ये क्वेश्चन आ सकता है भैया राजस्थान में टो, टोटल कितने डिस्ट्रिक्ट हैं? ऐसे क्वेश्चन बहुत मिल जाते हैं, किसी भी स्टेट में टोटल डिस्ट्रिक्ट का क्वेश्चन आ जाता है किसी भी स्टेट पे। तो आंसर है इस क्वेश्चन का तैतीस। एक और क्वेश्चन देखिएगा, वैसे स्किप मार दो, इतना भी इंपॉर्टेंट नहीं है, ये इंपॉर्टेंट है। Where is the temple goddess Tripura Sundari जो है लोकेटेड? बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? टेम्पल गोडेस जो है त्रिपुरा सुंदरी जो है कहां पर लोकेटेड है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताएं, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, कहां पर लोकेटेड है ये? इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, बंसवारा इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन नहीं करना, बताइए इस क्वेश्चन में which country is considered the second largest in area? ठीक, कौन सा देश जो है सेकंड लार्जेस्ट कंसीडर होता है? ऐसा है कि कुछ पुराने पेपर हैं सारे, तो कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जिसको हमें आज के कंटेस्ट में छोड़ना चाहिए, ठीक है, जो इंपॉर्टेंट वही पढ़ेंगे। सेकंड लार्जेस्ट कंट्री जो है इन सभी में से कौन सी है? बड़ा आसान क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि सेकंड लार्जेस्ट क्या है? कनाडा है, सबसे बड़ा तो रशिया ही है, लेकिन सेकंड लार्जेस्ट पूछा है तो कनाडा। एक और क्वेश्चन देखिएगा, बताइए। हाँ जी बताइएगा, इकतीस अंध रुपी जो है ये मिंट किया गया था कहां पर? ठीक है, किसमें मिंट किया गया था? आंसर क्या इस क्वेश्चन का? आंसर इस क्वेश्चन का, ठीक है, कंचमाना इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, थोड़े मुश्किल क्वेश्चन आ रहे हैं। जो ब्रास है, पीतल जो है किसका मिश्रित धातु है? जो मुश्किल क्वेश्चन है वो एक बार ही सीखने हैं, ठीक है। अब ये आसान है, मिश्रित धातु मैं कह रहा हूं लेवल थोड़ा सा आप हो रहा है तो क्वेश्चन थोड़े से आपको अजीब देखने को मिल सकते हैं जो क्वेश्चन पेपर में आया हुआ है। पीतल जो है किसका मिश्रित धातु है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए। पीतल जो है किसका मिश्रित धातु है, ब्रास जो है किसका मिश्रित धातु है? आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? सोल्व करो, बताओ आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ये किसका मिश्रित धातु है? जिंक और कॉपर का, जिंक और कॉपर का। What is the shape of Rajasthan? Rajasthan का शेप क्या है, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर इर्रेगुलर रेक्टेंगल है, क्योंकि राजस्थान कुछ इस तरीके का शेप बनाता है तो इर्रेगुलर है तो रेक्टेंगुलर ही। ठीक है, चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर ये है, बताइएगा।
वर्ल्ड लॉन्गेस्ट रिवर नाइल जो है कौन से कॉन्टिनेंट में बहती है? बड़ा आसान क्वेश्चन, बताइए कौन से कॉन्टिनेंट में नील नदी जो है बहती है? बड़ा आसान क्वेश्चन है ये, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? बेटा शेयर करिएगा, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। नील नदी जो है कौन से कॉन्टिनेंट में बहती है? चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? नील नदी कौन से कॉन्टिनेंट? आसान है, अफ्रीका में है ना, अफ्रीका कॉन्टिनेंट में। एक और क्वेश्चन देखिएगा, इलेक्ट्रिक चार्ज की एसआई यूनिट क्या है? कमेंट करिएगा, इलेक्ट्रिक चार्ज जो है उसकी एसआई यूनिट क्या होगी? बड़ा आसान क्वेश्चन है, कुछ ज्यादा ही आसान क्वेश्चन। इलेक्ट्रिक चार्ज जो है उसकी एसआई यूनिट क्या होगी? चलिए तो इलेक्ट्रिक चार्ज की जो एसआई यूनिट है वो क्या है? ठीक है, ऑब्वियसली इसका आंसर कूलम है, बहुत ही आसान क्वेश्चन। एक और क्वेश्चन देखो, बताओ, which state team played first official international cricket match? बताइए इंटरनेशनल क्रिकेट मैच जो है पहली बार जो है कौन से दो देशों के बीच में हुआ था? बताइएगा आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। ठीक है, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। इंटरनेशनल क्रिकेट मैच जो है ऑफिशियली जो है पहले बार कौन से दो देशों के बीच में हुआ? यूएसए और कनाडा के बीच में हुआ था, इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया नहीं होगा आंसर। ठीक है, हालांकि ये दो देश नहीं खेलते हैं। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। गोल्ड डिजोल्व होता है किसमें? जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ठीक है, गोल्ड किसमें डिजोल्व होता है? जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। कमेंट करिएगा, बड़ा आसान क्वेश्चन है। Gold is a noble metal, जब ये नोबल मेटल है तो ये किसमें डिजोल्व होगा? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए। गोल्ड इज अ गोल्ड जो है वो एक नोबल मेटल है, तो ये किसमें डिजोल्व होगा? कमेंट करिए, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलिए तो ये किसमें डिजोल्व होगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? एक्वा रीजिया इसका आंसर है। Which of the following is the heaviest metal among the following? सबसे हैवीएस्ट मेटल इन सभी में से कौन सा है? जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ठीक है, इन सभी में सबसे ज्यादा हैवीएस्ट मेटल कौन सा है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? बड़ा आसान क्वेश्चन है। ठीक है, इन सभी में सबसे हैवीएस्ट कौन सा है? गोल्ड है। ठीक है, गोल्ड है इन सभी में सबसे हैवीएस्ट। हाँ जी, रेडियोथेरेपी के लिए इसमें से कौन सी नोबल गैस को यूज किया जाता है? जल्दी से बताइएगा, रेडियोथेरेपी के लिए इसमें से कौन सी नोबल गैस को यूज किया जाता है? कमेंट करिए, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। आसान है क्वेश्चन, मुश्किल नहीं है ये क्वेश्चन, आसान क्वेश्चन है।
ठीक है, तो जैसे अभी ये क्वेश्चन दे रहा है कि भैया नोबल गैस कौन सी यूज की जाती है रेडियोथेरेपी के लिए, तो आंसर रेडून, रेडून यूज की जाती है। ठीक है, ठीक है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। In which Hindu month the Teja Dashami is celebrated. ठीक है, आप सभी सुन रहे हैं तेजा दशमी जो है कौन से हिंदू मंथ में सेलिब्रेट की जाती है। ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो ये मुश्किल क्वेश्चन है भाई, ये डिफिकल्ट क्वेश्चन है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? ठीक है, कौन से हिंदू मंथ में जो है ना तेजा दशमी सेलिब्रेट की जाती है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, भद्र जो है, ठीक है, मंथ में। एक और क्वेश्चन देखिएगा, बताइए United Nation organisation, which organ of United Nation is considered as world parliament? कौन सी इसमें से चारों में से यूएनओ की ऑर्गेनाइजेशन है जिसे वर्ल्ड पार्लियामेंट कहते हैं? जल्दी से बताइए, आसान है क्वेश्चन। ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है इस क्वेश्चन का जल्दी से बताइएगा। चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा, है ना। आंसर इस क्वेश्चन जनरल असेंबली इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए, कमेंट करिए, why does black board appear black in colour? बताइए, ब्लैक बोर्ड जो है ब्लैक अपीयर होता है किस वजह से, कारण क्या है इस क्वेश्चन का? चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, इसको ऑब्वियसली ये ना सारे कलर्स जो हैं उसे एब्जॉर्ब कर लेता है, या तो रिफ्लेक्ट कुछ नहीं करता ये सवाल आंसर मिलेगा, या तो ये मिलेगा कि भैया सारे कलर जो है एब्जॉर्ब कर लेता है। ठीक है, चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, सुप्रीम कोर्ट जो है कलकत्ता में सेटअप हुआ था कौन से एक्ट के तहत? बताइए कौन से एक्ट के तहत सुप्रीम कोर्ट को कलकत्ता में सेटअप किया था? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइए आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का। ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? ठीक है, पिट्स, ये क्वेश्चन का आंसर जो है, इसका आंसर ये नहीं रखेंगे, क्या आंसर होगा इसका आंसर क्या होगा? ठीक है, X seven seven eight seven seven three. Telegram channel join कर लीजिएगा। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर, मैक्सिमम इंटरवल कितने हो सकते हैं पार्लियामेंट के जो दो session है उसके बीच में मैक्सिमम इंटरवल कितना हो सकता है? जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है इस क्वेश्चन का?
चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, छह मंथ इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, ये क्वेश्चन नहीं करना है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ये भी स्किप मारना पड़ेगा क्योंकि कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जिसको हम स्किप कर दें तो बेहतर रहेगा, क्योंकि वो उसका कंटेस्ट पुराना हो गया, क्योंकि मैं पीवाई की उसके करा रहा हूं, उसमें आएंगे कुछ ऐसे क्वेश्चन। बताइए कौन सा इसमें से इंस्ट्रूमेंट है जो कि सॉइल वाटर टेंशन को मेजर करने में हेल्पफुल होता है? बताइए सॉइल वाटर जो है, ठीक है, टेंशन को मेजर करने में हेल्पफुल होता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर है सॉइल वाटर टेंशन को मेजर करने में टेंसियोमीटर जो है यूज होता है। क्या टेंसियोमीटर यूज होता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा जा सकता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, हल्दी घाटी की बैटल कौन से वर्ष में लड़ी गई थी? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए। हल्दी घाटी की जो बैटल है वो कौन से वर्ष में लड़ी गई थी? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? कमेंट करो, बताओ आंसर क्या है। हल्दी घाटी की बैटल कौन से वर्ष में लड़ी गई थी? आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? चलिए तो आंसर है दोस्तों इस क्वेश्चन का, हल्दी घाटी की बैटल जो है 1576 में, किसमें? 1576 में लड़ी गई थी। बहुत महत्वपूर्ण सवाल पूछा जा सकता है। ये क्वेश्चन नहीं करना है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या। सेट सिक्स में देखते हैं कौन से क्वेश्चन आ रहे हैं, सेट सिक्स के देखते हैं। बेटा जो लास्ट सेट होगा ना, सेट फोर्थ, मतलब क्लास के हिसाब से जो है सेट फोर जो होगा, जो सबसे मुश्किल होगा वो जरूर करेगा, बहुत बेनिफिशियल होगा, ठीक है, बहुत ज्यादा बेनिफिशियल होगा। बताइएगा आंसर क्या है हमारे। अच्छा ये क्वेश्चन नहीं करेंगे क्योंकि अमेंडमेंट और भी हो चुके हैं, तो हम उस हिसाब से जो है नया क्वेश्चन ही कर पाएंगे। बताइएगा आंसर क्या, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। हमारे देश में अमेंडमेंट जो होता है वो कौन से आर्टिकल के तहत होता है? कमेंट करिएगा कौन से आर्टिकल के तहत हमारे देश में संशोधन कर सकते हैं संविधान में। अच्छा क्वेश्चन, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। आर्टिकल 368 के तहत इको जो प्रोड्यूस होती है उसके लिए मिनिमम डिस्टेंस चाहिए होता है, वो कितना होता है बताइए। इको जो प्रोड्यूस होती है उसके लिए ना एक पर्टिकुलर मिनिमम डिस्टेंस चाहिए होता है, वो मिनिमम डिस्टेंस कितना होना चाहिए बताइए। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से सोल्व करो, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों?
है ना। इस क्वेश्चन का आंसर है इको जो है सत्रह, ठीक है, सत्रह इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, देखिए कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से कौन सी पोस्ट नहीं है, मतलब इनमें से कौन सी पोस्ट जो है कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं है, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। कौन सी पोस्ट जो है जिसे कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं किया गया है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कौन सी पोस्ट को कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं किया गया, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, है ना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट जो है मेंशन नहीं की गई है, इस क्वेश्चन का आंसर ये है। If the president want to give the resignation, अब सवाल पूछा जा रहा है अगर राष्ट्रपति रेजिग्नेशन देना चाहते हैं तो रेजिग्नेशन किसे देंगे, जल्दी से बताइएगा रेजिग्नेशन किसे देंगे, जल्दी से बताइएगा। If president want to give the resignation तो वो रेजिग्नेशन देंगे किसे। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जो प्रेसिडेंट है अपना रेजिग्नेशन जो है वाइस प्रेसिडेंट को देते हैं, किसको, वाइस प्रेसिडेंट को, ठीक है। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर ये है, ठीक है। बाकी मैं रेगुलर सात बजे पढ़ाता हूँ, लेकिन अभी अपना इसका सेट फोर्थ भी जरूर देखना, जो मैं नेक्स्ट सेशन कराने वाला हूँ, थोड़ा डिफिकल्ट लेवल जो फाइनल डिफिकल्ट लेवल है उस पर लेके जाएंगे, ठीक है। ऐसे ही पेपर आते हैं। डेसिबल जो है ये किसकी, मतलब किसके लिए यूज होता है, डेसिबल टर्म किस लिए यूज होता है, बताइए आंसर क्या है, बताइए डेसिबल टर्म को हम जो है किस लिए यूज करते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलो डेसिबल टर्म यूज किया जाता है कि भैया जो उसमें ना साउंड लेवल को काउंट किया जाता है डेसिबल में, मेजर ऑफ साउंड लेवल है। एक और क्वेश्चन देखिए, how many fundamental duties are in the constitution, हमारे कितने मौलिक कर्तव्य हैं, बताइए, आसान क्वेश्चन, मौलिक कर्तव्य कितने हैं, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बताएं आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, मौलिक कर्तव्य कितने हैं। चलिए तो दोस्तों मौलिक कर्तव्य कितने हैं याद रखिए ग्यारह हैं, आसान है वैसे क्वेश्चन है, ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए आंसर क्या है, ठीक है। लास्ट पेपर जो है होगा एग्जैक्टली मेरे हिसाब से ग्यारह बज जाएंगे, ग्यारह बजे करेंगे लास्ट पेपर, है ना, मतलब इसी क्लास के कंटिन्यूएशन में करेंगे। देखिए जो राष्ट्रपति हैं उनका महाभियोग, उनको अगर हटाना है तो उसका इनिशिएटिव कहाँ पे होता है, कहाँ पे शुरू होता है, ठीक है। इनिशिएटिव ऑफ इम्पीचिंग द राष्ट्रपति जो प्रेसिडेंट है, तो ये कहीं पे भी हो सकता है क्या। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर है either house of the parliament. World की सबसे लंबी नदी कौन सी, आसान है, ठीक है, वेरी इजी क्वेश्चन, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, वर्ल्ड की जो सबसे लंबी नदी है वो कौन सी है, जल्दी से बताइएगा।
चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? वर्ल्ड की जो सबसे लंबी नदी है ना वो है नील नदी, ठीक है। आसान है, बहुत ही आसान क्वेश्चन। एक और क्वेश्चन देखिए, ठीक है। हमारे जो नेशनल फ्लैग में जो अशोका व्हील्स है वो कितने स्पोक्स कितने हैं बताइए, आसान है। अशोका व्हील में कितने स्पोक्स हैं, बड़ा आसान क्वेश्चन। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए, तो कितने हैं इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? 24 है। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए इस क्वेश्चन का, how many language are recognised in the constitution, कितनी रिकॉग्नाइज्ड लैंग्वेज है कॉन्स्टिट्यूशन में हमारे, जल्दी से बताइए कितनी रिकॉग्नाइज्ड लैंग्वेज है कॉन्स्टिट्यूशन में हमारे। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन है शायद, है ना, बहुत सरल सवाल में से एक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर है कि जो रिकॉग्नाइज्ड लैंग्वेज है वो कितनी है, ठीक है, आसान है, 22। एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, इसमें से कौन सा ओबेसिटी का मेजर है? बड़ा आसान क्वेश्चन, ओबेसिटी जो है उसका मेजर क्या है इनमें से बताइए, ठीक है। इसमें से कौन सा ओबेसिटी का मेजर है? देखिए ओबेसिटी को मेजर करने के लिए ना बॉडी मास इंडेक्स होता है, ठीक है, बीएमआई, ठीक है, बॉडी मास जो इंडेक्स है वो होता है। एक और क्वेश्चन देखिए, which state first made the treaty from British, ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ठीक है। ब्रिटिशर्स के साथ जो सबसे पहले ट्रीटी करी थी वो किसने करी थी? ठीक, करौली ने करी थी। आसान है, स्किप भी कर सकते हो, इतना इंपॉर्टेंट भी नहीं है। देखिए हमारे भारत में chief source of political power क्या है? Which of the following is the chief source of political power, इस क्वेश्चन का आंसर, मतलब पावर कहां से आती है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? प्रियम्बल में कोई एक स्टेटमेंट दे रखी है इससे संबंधित, बताइएगा। प्रियम्बल में कोई एक स्टेटमेंट दे रखी है इससे संबंधित, बताइए, इस क्वेश्चन से संबंधित प्रियम्बल का आंसर है, ठीक है, लोगों से, ठीक है। We here bye मतलब जो पावर है ना, पॉलिटिकल पावर, वो हमसे ही आती है। अगर हम वोट ना दे तो व्यक्ति इलेक्ट हो नहीं सकता, इलेक्ट हो नहीं सकता है तो वो कुछ कर नहीं सकता है। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? इसमें से कौन सा येलो का कॉम्प्लीमेंट्री कलर है? बड़ा मुश्किल क्वेश्चन होता है ऐसा क्वेश्चन भी, ठीक है, बताइए इसमें से। बेटा इसके बाद मैं फाइनली जो है सेट फोर्थ कराऊंगा इस पेपर के बाद, जिसका लिंक आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइए, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का।
चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? येलो का कॉम्प्लीमेंट्री कलर जो है, ठीक है, ब्लू होता है। एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? कॉम्प्लीमेंट करने की बात हो रही है, उसके जैसा नहीं कह रहा, कॉम्प्लीमेंट करना, ठीक है। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। फंडामेंटल राइट्स कितने हैं? आसान है, ठीक है, आसान है। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए, बताइए साइंस का क्वेश्चन, कौन सा इसमें से ना डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को शरीर के सभी भागों में से हार्ट में दोबारा लेके आता है? इजी क्वेश्चन है, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को शरीर के भाग से हार्ट तक दोबारा लेके आने का काम किसका है? जल्दी से बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि ये जो काम है, ठीक है, ये काम किसका है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चल तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? इस क्वेश्चन का आंसर वेन है, ठीक है, वेन इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, आर्टरी जो है इसका अपोजिट काम करता है, हार्ट से बॉडी तक लेके जाता है, ठीक है। देखिए जो प्रेसिडेंट की जो सैलरी होती है, वेतन जो होता है वो कैसे फिक्स होता है बताइए। अच्छा क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर है ये वेतन कैसे फिक्स होता है, इस क्वेश्चन का आंसर है बेटा it is mentioned in the second schedule of the constitution. ऐसा नहीं कि सिर्फ प्रेसिडेंट का, और भी बहुत सारी अथॉरिटीज है जिनका जो वेतन है वो मेंशन्ड है। एग्जैक्टली वेतन मेंशन नहीं है, कैसे वो फिक्स होगा ये मेंशन है second schedule of the constitution में। बॉयंट फोर्स किस पर डिपेंड होती है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा। बॉयंट फोर्स किस पर डिपेंड होती है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? अच्छा क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चन है एक पर्टिकुलर लेवल पे आ रहे हैं, बस फोर्थ स्टेप जो है सेट फोर जो है कर लेना, क्योंकि उसमें सबसे डिफिकल्ट लेवल होगा। सभी पे डिपेंड करता है साइज, वॉल्यूम और डेंसिटी, ठीक है। कास्ट आयरन में कार्बन का परसेंटेज कितना होता है, जल्दी से बताइए। कास्ट आयरन में कार्बन का कितना परसेंटेज होता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए तो ध्यान रखिए, अगर आपसे पूछा है भैया कास्ट आयरन में कार्बन का कितना परसेंट है, तो आंसर है तीन से पांच परसेंट, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइए, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? देखिए साइकिल का टायर बस्ट होता है किस कारण से, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। साइकिल का टायर जो है बस्ट होता है वो किस कारण से, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है?
ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बेटा, दिमाग में रखिए, इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, एडियाबैटिक प्रोसेस इसका आंसर है, एडियाबैटिक प्रोसेस इसका आंसर है। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा। देखिए रिट बोन जो है, कलाई की जो हड्डी है, इसे हम क्या कहते हैं? बड़ा आसान क्वेश्चन है, बेसिक साइंस है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, जो हमारी कलाई की हड्डी होती है इसे हम क्या कहते हैं, पहले आप बताइए क्योंकि अच्छा क्वेश्चन है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? कलाई की हड्डी को हम क्या कहते हैं? कैरपल बोन कहते हैं। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, और पार्टिसिपेट करो बेटा, अभी और भी पेपर होने वाले हैं, फोर्थ सेट को करेंगे, टेलीग्राम चैनल पे लिंक आ जाएगा, सर्च कर लेना, लास्ट सेट जरूर देना। ठीक है भैया, यूनियन टेरिटरी जो है कौन से पार्ट में है, कॉन्स्टिट्यूशन के कौन से पार्ट में यूनियन टेरिटरी का कंसेप्ट है? ठीक है, देखो यार यूनियन टेरिटरी का कंसेप्ट है कौन से पार्ट में, पार्ट, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? फायर क्रैकर्स जितने भी होते हैं ना, जो पटाखे बनाए जाते हैं आतिशबाजी के लिए, उसमें कौन सा इसमें से सॉल्ट डलता है, जल्दी से बताइए, आसान है क्वेश्चन। ठीक है, चलिए तो इस क्वेश्चन का बेटा सुबह क्लास जो है ना वो करंट अफेयर की क्लास है, पूरा फुल मैराथन होगा बारह मंथ का। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? स्ट्रोंजियम एंड बेरियम इसका आंसर। एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? इस क्वेश्चन का आंसर है यूएसए, इसका आंसर है। ठीक है, एक और क्वेश्चन देखिए। अच्छा ये टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें, ठीक है, Aman Sir wifistudy, ठीक है, इसे जरूर ज्वाइन कर लेना सारे के सारे, सो that आपको सेट फोर्थ भी मिल सके। अभी ज्वाइन कर लो, मैं सेट स्टार्ट कराने वाला हूँ। अनअकैडमी की फ्री क्लासेस आप देख सकते हैं। बाकी आप कोर्सेज ज्वाइन करें जितने बच्चे देख रहे हैं, जैसे कोर्सेज आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसके लिए आप क्या करें, ठीक है, आप नए बैचेस ज्वाइन करें, जैसे ssc के नए बैचेस जो हैं उसके लिए आप अनअकैडमी ऐप डाउनलोड कर लीजिए, मैनेज गोल पे ssc गोल सेलेक्ट करिए। ssc के सब्सक्रिप्शन के लिए आप refer code live Aman use करिएगा, ठीक है, और मंथ सिलेक्ट करिएगा। देखो ये फीस नहीं देनी है आपको, ये फीस देनी है सो that आपकी फीस कम हो सके, और उसके लिए रेफर कोड लाइव अमन लगेगा, ठीक है, तो आप ये जरूर सिलेक्ट कर लें। ठीक है, मिलते हैं आप सभी से पांच मिनट में नेक्स्ट session में। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें, Aman Sir wifi.